हेलो गाइस, मैं खुशी आपका स्वागत करती हूँ the news talk channel में। कलयुग बेटों का कहर, मां को निकाला इतनी सर्दी में घर से बाहर। चलिए जानते हैं क्या है ये पूरा मामला और पूरी अपडेट जानने के बाद आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि इस वक्त इस मां को क्या करना चाहिए और सरकार को इनके लिए क्या करना चाहिए, और जो बड़े बड़े नेता हैं जो एक्चुअली में जो वोट लेने के लिए हमेशा घर घर तक आते हैं, उनको इनके लिए क्या कुछ करना चाहिए, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे सामने ये जो पूरा मामला है ये कलयुग के बेटों को लेके आया है, जो कि आ रहा है Bulandshahar के Gulavathi थाना क्षेत्र से, जहां पर एक्चुअली में छियासी साल की Ramdulari बुजुर्ग महिला रहती है। कुछ साल पहले इनके पति की मृत्यु हो गई थी और इनके दो बेटे हैं और दो बेटों की शादी हो चुकी है। और उस दौरान ही Ramdulari जी जो हैं वो अभी सड़कों पर नजर आई। वो पन्नी का घर बना के, पॉलिथीन रहता है उनका घर बना के इतनी कड़कती सर्दी में वो वहां पर अपना गुजारा कर रही है अकेले। और जब कुछ कैमरामैन की नजर इनके ऊपर पड़ी तो कुछ कैमरामैन से इनसे पूछा कि आखिरकार आप यहाँ पर क्यों हैं, कैसे रह रही है और आपका क्या कोई परिवार नहीं है। तो उन्होंने ये चीज बताया कि उनके दो बेटे हैं और उनके दो बेटों ने उनको घर से निकाल दिया है और उनके दो बेटों ने ये बात बोली है कि ये कुछ काम की नहीं है, इसीलिए उन्होंने घर से निकाल दिया कि मैं कुछ काम नहीं कर सकती हूँ, एक जगह पर पड़ी रहती हूँ, जिसके कारण आज मैं गुजारा कर रही हूँ। इसके बारे में जानने के बाद एक्चुअली में ये जो पूरा मैटर है वो पुलिस तक पहुंच गया। पुलिस ने और कैमरामैन से साथ में मिलके इनके घर तक पहुंचने का सोचा और वहां तक पहुंचे। कैमरामैन के सामने आने से दो बेटों ने इनकार कर दिया और बहुएं जब कैमरामैन के सामने आई तब उस दौरान वो एक दूसरे के ऊपर लांछन लगाने लग गई। इस दौरान ही पुलिस ने जो पुलिस है उन्होंने Ramdulari को अपने साथ लिया और एक बेटे के घर पे छोड़ दिया। और उस दौरान ही वहां पर उस बेटे ने भी रात को फिर दोबारा से इस मां को फिर दोबारा से सड़क के किनारे बाहर छोड़ दिया है ना। काफी ज्यादा बुरी खबर। आ, बोला जाएगा कि ये एक्चुअली में जो कि कलयुग के बेटे हैं। तो गाइज यहाँ पर इस माँ को क्या करना चाहिए और सरकार को क्या करना चाहिए, पुलिस को क्या करना चाहिए और जो एम एल ए वगैरह बनते हैं हमारे एरिया के उनको क्या करना चाहिए, आप बताइए कमेंट बॉक्स में, क्योंकि कहीं ना कहीं इन्होंने भी तो वोट डाली है उनके लिए। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हुए जरूर जाइए। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाजत। बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार।